नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शुभम एंड गाइस आप लोगों का स्वागत है एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल Fabing Tech पर। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों से बात करने वाला हूं कि आप लोग iphone में whatsapp के ऊपर document ke bina HD में फ़ोटो या वीडियो कैसे सेंड कर सकते हो। तो बहुत सिंपल सा यहाँ पे नया अपडेट आ चुका है आपके whatsapp में आपके iphone के लिए। अभी तक क्या होता है कि आप लोग गैलरी में जाते हो, मतलब कि फ़ोटोज़ में जाते हो एंड मान लो कोई फ़ोटो है, ऐसे ये फ़ोटो है। अब अगर इस फोटो को हमने whatsapp पे भेजना है तो हम क्या करते हैं, सिंपली यहाँ पर क्लिक करते हैं एंड सेव टू फाइल्स पे क्लिक करके इसे आईक्लाउड में सेव कर देते हैं। एंड आप यहाँ पे whatsapp पे जाते हो एंड यहाँ पे सिंपली प्लस के आइकन पे क्लिक करके इसे document के थ्रू सेंड कर सकते हो। ठीक है, यहाँ पर क्या होता है, आपकी क्वालिटी वगैरह में कंट्रोल रहता है, आपकी क्वालिटी ख़राब नहीं होती। तो इस तरीके से अभी तक सभी यूज़र इसको ही भेजते हैं। लेकिन whatsapp में यहाँ पर नया अपडेट आ चुका है। अगर आप यहाँ पे प्लस पे आइकन पे क्लिक करते हो, आपको क्या है, आपकी फ़ोटो जो गैलरी वगैरह ओपन होती है यहाँ से क्लिक करते हो, आप फोटो या लाइब्रेरी या फिर कैमरा दोनों में से कुछ भी सिलेक्ट कर लो, आपको दोनों में सेम ऑप्शन मिल जाएगा। तो मैं कैमरे पे क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पर मैं फ़ोटोज़ यहाँ पे सिलेक्ट कर लूँगा। मेरे जो गैलरी का ऑप्शन है यहाँ पर, यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप मान लो जो भी आपकी फ़ोटो है, ऐसे ये वाली फ़ोटो ही थी मेरी, एंड मैं यहाँ पे सिंपली क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर सेंड करने से पहले एक ऑप्शन यहाँ पे मिलेगा HD का, ये देखो ऊपर की तरफ। यहाँ पे अगर आप क्लिक करते हो तो आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिल जाते हैं। तो यहाँ अगर मैं क्लिक करूँ तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा स्टैंडर्ड क्वालिटी, जो आपका ये कंप्रेस करके आगे सेंड करता है, बाय डिफ़ॉल्ट ये इसी पे सिलेक्टेड होता है। अगर आप यहाँ पे क्वालिटी बढ़ाना चाहते हो तो आप यहाँ पे hd quality में क्लियरली इस पर क्लिक कर सकते हो। एंड यहाँ पर क्या है, आपकी जो hd quality है जो वो आपकी यहाँ पे सेट हो जाएगी। तो अब इसे सेंड करोगे तो hd में सेंड होगा। अब मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ यहाँ पर, जैसे यहाँ पर देखो एग्जांपल के लिए यहाँ पर स्टैंडर्ड क्वालिटी का साइज़ और hd quality का साइज़ देखो, जो रेजोल्यूशन है वो देखो यहाँ पर तीस हज़ार मतलब कि तीन हज़ार चौबीस एंड चार हज़ार बत्तीस के आसपास। एंड अगर मैं ओरिजिनल फोटो का साइज़ दिखाऊँ आपको, जो रेजोल्यूशन है वो दिखाऊँ, ये देखो तीन हज़ार चौबीस चार हज़ार बत्तीस सेम है। एंड अगर मैं इस फोटो को यहाँ पे सिंपली मान लो मैं hd पर सेट करके इसे यहाँ पे सेंड कर देता हूँ, तो सेंड करने के बाद जो फोटो सामने वाले के पास जाएगी वो hd में जा रही है। एंड इसमें कोई डाउट भी नहीं है कि आपकी जो फोटो है वो सेम रेजोल्यूशन पे ही जाएगी। स्टैंडर्ड में क्या होता है कि आपकी जो क्वालिटी है वो कन्वर्ट हो जाती है, मतलब कि कम हो जाती है। बट देखो यहाँ पर फोटो रिसीव हो चुकी है। एंड यहाँ पर मैं आपको यहाँ पे प्रूफ के लिए दिखा रहा हूँ। अगर मैं यहाँ पे डाउनलोड करता हूँ तो डाउनलोड करने के बाद सिंपली यहाँ पे मैंने ओपन किया, सॉरी इसकी डिटेल देखते हैं, गैलरी में जाके देखनी पड़ेगी। तो गैलरी में आ गया मैं एंड यहाँ पर ये फोटो मेरे पास यहाँ पे आ चुकी है। अब यहाँ पर देखो इसकी जो रेजोल्यूशन है ये देखो चार तीन हज़ार चौबीस इंटू चार हज़ार बत्तीस, तो सेम रेजोल्यूशन यहाँ पे आया है। एंड यहाँ पे कोई क्वालिटी में यहाँ पर ख़राबी नहीं हुई है। तो आप इस तरीके से बच सकते हो एक लेंथी प्रोसेस को यूज़ करने में, मतलब आपको document बनाने की जरूरत नहीं है, डायरेक्टली आप फोटो को सेंड कर सकते हो अपने फ़ोन की गैलरी से। तो इस तरीके से आप इसे यूज़ कर पाओगे एंड काफ़ी अच्छा फीचर है। तो उम्मीद है गाइस आप लोगों को ये क्वेरी सॉल्व हो चुकी होगी एंड उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मिलते हैं guys. Thank you, thank you watching my video.